ऑटो बिक्री के नंबर्स भी आ गए हैं, आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे हैं वो, जहाँ पर उम्मीद से अच्छे नंबर्स आए हैं इनके ऑटो डिवीजन में, क्योंकि हमारी उम्मीद थी कि लगभग अस्सी हज़ार के आसपास ये आंकड़ा आएगा, पर कंपनी ने अगर सितंबर महीने की बात करें तो यहाँ पे 87,839 यूनिट्स जो है बेची हैं अपने ऑटोमोटिव सेगमेंट में। याद रखिएगा कि 3 अक्टूबर को जो है जो इनकी महिंद्रा थार रॉक्स है उसके बुकिंग के नंबर्स भी आएंगे, तो उसको लेकर भी एक उत्साह रहेगा। पर जी हाँ, अगर ट्रैक्टर बिक्री की बात करें तो वहाँ पे उम्मीदें बहुत ज़्यादा थी, हालांकि महीने दर महीने देखेंगे तो ये नंबर्स ऑलमोस्ट डबल हुए हैं, पर थोड़े से उम्मीद से आ, कम रहे हैं। यहाँ पे 43,201 यूनिट्स जो है कंपनी ने बेची हैं और 46,000 के आसपास हम उम्मीद लगा के चल रहे थे। तो ट्रैक्टर डिवीजन के नंबर्स अच्छे कहेंगे, उम्मीद से थोड़े से चूकते हुए नजर आए हैं, पर ऑटो डिवीजन के नंबर्स काफ़ी तगड़े हैं, तो इस लिहाज से M&M पर नज़र ज़रूर रहेगी और मैनेजमेंट की कमेंट्री भी पॉजिटिव साइड देखने को मिल रही है। एक बार वैशाली जी आपसे कुछ सेलेक्ट काउंटर्स पे राय ले तो M&M से ही शुरुआत करिए कि कैसे दिख रहा है आपको चार्ट्स पे, कहीं ना कहीं 3000 का लेवल होल्ड करने में अभी तक कामयाब है, पर क्या आपको लगता है कि अभी भी मौके हैं फ्रेश एंट्री के?
I would definitely agree because कल भी हमने देखा दैट मार्केट में इतना सारा सेलिंग uh, प्रेशर देख रहे थे इंडिविजुअल स्टॉक्स में भी, बट कंपैरेटिवली M&M का ट्रेंड uh, सही है और होल्ड भी कर रहा है। सो 3000 का नियर टर्म सपोर्ट है और इनफैक्ट 2950 is a better range और प्रोजेक्टेड टारगेट आ रहे हैं वो है 3300, 3400। तो मेरा व्यू M&M में पॉजिटिव है।
इन स्तरों पर खरीदारी भी कर सकते हैं और ऑटो बिक्री के आंकड़ों के चलते भी आज ये काउंटर फोकस में रहेगा।
हैं। एक कंपनी है पिरामल फार्मा। एक्चुअली में पिरामल की दो बड़ी कंपनीज है वैशाली, पिरामल एंटरप्राइजेस, पिरामल फार्मा। दोनों की कल की क्लोजिंग काफ़ी अच्छी है। पिरामल फार्मा पे खबर भी आई है कि वो एक्सपेंशन करना चाहते हैं 80 मिलियन डॉलर्स का केंटकी के अंदर। आ, तो आप मेरे को ज़रा बताइए इन दोनों में से ज़्यादा ठीक कौन सा है? पिरामल फार्मा, दोनों एक ही ग्रुप की कंपनी है, पिरामल फार्मा कि पिरामल एंटरप्राइजेस?
पहले पिरामल फार्मा हम देख रहे हैं। आई थिंक ट्रेंड काफी इंटैक्ट है एंड कल भी जो हम देख रहे थे एक नया राउंड शुरू लग रहा है दैट इट्स स्टार्टिंग. सो 210 के सपोर्ट के साथ ये स्टॉक को कंसिडर किया जा सकता है। फर्स्ट टारगेट आ सकता है वो है 245। तो ये ये स्टॉक में जरूर स्ट्रेंथ दिख रही है। आरएसआई भी हम देख रहे हैं तो इसमें भी एक रिन्यूड अपवर्ड मूव दिख रहा है। So Piramal Pharma is looking quite positive, खरीदारी का मौका है। और पिरामल एंटरप्राइज इनफैक्ट इसमें भी एक सिमिलर ही पैटर्न बन रही है, बट आई वुड से ये ग्रेजुअली एक अपवर्ड मूव दिख रहा है। सो आई वुड से 1070 का सपोर्ट लेके जिनके पास हो तो होल्ड कर सकते हैं। Look for a target of 1150।
Okay, ठीक है, डन। तो पिरामल फार्मा, पिरामल एंटरप्राइजेस दोनों पे पोजीशनिंग क्या क्या है ये स्टैंपिंग के जरिए भी आपको पता लग रही है। लेवल्स तो मैम आपको बता ही रही।